नमस्कार दोस्तों, मेरे पास आप लोगों के लिए दो बड़ी न्यूज़ है। पहली तो आपके लिए गुड न्यूज़ है और दूसरी न्यूज़ भी आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, जो कि bihar shikshak bharti से जुड़ी हुई है। सबसे पहले बात करते हैं यूजीसी की एक लेटेस्ट अपडेट, यानी कि एक नया अमेंडमेंट यूजीसी के द्वारा जारी किया गया है। ये तस्वीर आप पहचानते होंगे, बताइए कौन है। ये यूजीसी के चेयरमैन हैं और इनका नाम क्या है दोस्तों? ये हैं एम जगदीश कुमार। इन्होंने हाल ही में एक ट्वीट किया है, अभी कुछ घंटे पहले का ट्वीट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इस ट्वीट में क्या बात कही गई है, देखो इन्होंने कहा है कि ये यहाँ पर पढ़िए आप, PhD qualification for appointment as an assistant professor would be optional from 1 July 2023. NET SET SLET shall be the minimum criteria for the direct recruitment to the post of assistant professor for all higher education institution. अब इसका मतलब क्या है? देखो फ्रेंड्स, अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं या फिर किसी भी स्टेट लेवल से जब भी कोई Assistant Professor की वैकेंसी आती है तो उसमें Assistant Professor बनने के लिए आपसे क्या मांगा जाता है? आपसे एलिजिबिलिटी में यही कहा जाता है कि अगर आपने संबंधित विषय में पीजी में आपके 55% मार्क हों, फॉर द जनरल कैंडिडेट की बात हो रही है यहाँ पर, और अगर आपने NET/SET या फिर SLET परीक्षा पास की है तो आप आवेदन कर सकते हैं। किसके लिए? Assistant Professor के लिए। अब यहाँ पर एक बात और भी कि 2021 के बाद 2023, 2021 से लेकर 2023 तक PhD को ये कहा गया था, देखो होना क्या था कि जो स्टेट लेवल पर वैकेंसी जाती हैं उसमें Assistant Professor बनने के लिए जो एलिजिबिलिटी होती है वो NET/SET या फिर SLET होती है। लेकिन जब यूनिवर्सिटी लेवल पर कोई वैकेंसी आती है, किसी विश्वविद्यालय में जब आप अप्लाई करते हैं, अगर आप Assistant Professor भी बनना चाहते हैं तो वहाँ पर PhD आपसे मांगी जा रही थी। तो 2021 से 2023, अब देखो यहाँ पर क्या था कि यूनिवर्सिटी लेवल पर PhD को मैंडेटरी करने की बात कही जा रही थी। मतलब ये था कि अगर यूनिवर्सिटी लेवल पर आप Assistant Professor बनेंगे तो PhD को कंपलसरी करने की बात कही जा रही थी 1 जुलाई 2023 के बाद, लेकिन वो बात अब यहाँ पर ख़त्म हो गई है। सीधी सी बात अब यहाँ पर ये है कि 1 जुलाई 2023 के बाद किसी भी लेवल पर अगर Assistant Professor के लिए आप अप्लाई करते हैं तो आपकी जो मिनिमम एलिजिबिलिटी होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, नेट, सेट या फिर स्लेट। तो यही बात यहाँ पर बताई जा रही है। इस ट्वीट को आप लोग बहुत ही ध्यान से पढ़ लीजिएगा, थोड़ा मैं आपको दोबारा से बताने का प्रयास करता हूँ। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर कहने का आशय यही है कि आगामी लगभग छः महीने के अंदर ही दोबारा से एनटीए के द्वारा यूजीसी नेट परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। तो अगर आप नेट परीक्षा को क्वालिफाई कर लेते हैं या क्वालिफाई कर चुके हैं तो ऐसी कंडीशन में अब अगर स्टेट लेवल पर वैकेंसी, अब देखो यूपी में ही आई थी ना विज्ञापन संख्या इक्यावन के अंतर्गत एक हज़ार से ज़्यादा पद थे जिनकी परीक्षा नहीं हो पाई। राजस्थान में भी वैकेंसी आई थी, एमपी में भी आई थी, तो वहाँ पर जो एलिजिबिलिटी थी वो यही थी कि आपने अगर नेट पास किया है तो आप अप्लाई करिए। लेकिन अगर आप किसी यूनिवर्सिटी लेवल पर आवेदन करना चाहते हैं, किसी विश्वविद्यालय में जाकर आवेदन करना चाहते हैं, तो वहाँ पर PhD मांगा जाता है आपसे, मतलब नेट प्लस PhD मांगा जाता है। लेकिन अब ये एलिजिबिलिटी जो PhD वाली थी ये हटा दी गई है। अब मिनिमम बात ये होगी कि आप कहीं पर भी आवेदन करें, किसी विश्वविद्यालय में करें या फिर पुराने ढर्रे पर जो आप करते आए हैं स्टेट लेवल पर जो वैकेंसी जाती हैं, तो अब कहीं पर भी हर जगह से PhD को हटा दिया गया है। अब यहाँ पर क्या PhD की वैल्यू ख़त्म हो जाएगी? नहीं फ्रेंड्स, PhD की वैल्यू ख़त्म नहीं होगी। PhD अगर आप कर लेते हैं तो इसका फ़ायदा आपको मिलेगा। क्या फ़ायदा मिलेगा? एसोसिएट प्रोफेसर बनने में और प्रोफेसर बनने में, यानी कि जब आप Assistant Professor के बाद आगे प्रोग्रेस करेंगे, प्रमोशन लेना चाहते हैं, तो वहाँ पर आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी। और अगर हम बात करें जैसे दिल्ली विश्वविद्यालय है, वहाँ पर अब आप अप्लाई तो कर पाएंगे, अगर आपने सिर्फ नेट क्वालिफाई किया हुआ है तो आप अप्लाई तो कर पाएंगे, लेकिन जब एपीआई बनता है वहाँ पर, तो वहाँ पर PhD के लिए भी अगर आप PhD हैं तो आपको वहाँ पर कुछ वेटेज मिलता है, तो उसका फ़ायदा तो वेट मतलब मिल जाएगा। फिलहाल फ्रेंड्स, छोटी सी बात यहाँ पर यह है कि अगर आप नेट क्वालिफाई हैं तो आपके लिए गोल्डन चांस है, और इस साल आप पूरा प्रयास करें कि आप एक बेहतर जॉब ले पाएँ, एक बेहतर गवर्नमेंट जॉब। जहाँ कहीं भी वैकेंसी आपको दिखाई दे किसी यूनिवर्सिटी लेवल पर या फिर कहीं पर भी, आप फटाफट वहाँ पर आवेदन करें और इसके बारे में कहाँ पर वैकेंसी आ रही है, कब आपको अप्लाई करना है, सारी जानकारियाँ आपको इसी चैनल पर मिलती रहेंगी। तो ये जानकारी तो अब तक आपको मिल चुकी होगी मीडिया के माध्यम से भी, और बहुत जगहों पर ये न्यूज़ अब तक आ चुकी है। Assistant Professor बनने के लिए PhD अनिवार्य नहीं, यूजीसी नेट सेट या फिर स्लेट जरूरी, जाने नए नियम, नए नियम लागू कर दिए गए हैं, उसके लिए एक नया अमेंडमेंट यहाँ पर लगा दिया गया है। तो अब मतलब सिर्फ आप नेट के बलबूते ही गवर्नमेंट जॉब पा सकते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी में। और फिलहाल अगर स्टेट लेवल की बात करें तो पहले से ही आप एलिजिबल थे, लेकिन यूनिवर्सिटी लेवल पर भी अब आप एलिजिबल हो गए हैं। चलो आगे बढ़ते हैं और अगली खबर उस पर भी चलते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बात करते हैं बिहार शिक्षक भर्ती के बारे में। सुबह के सेशन में कई लोगों ने पूछा था कि बिहार में शिक्षक बनने के लिए अदर स्टेट के लिए जो उम्र सीमा है वो क्या होनी चाहिए। यहाँ पर नोटिफिकेशन में पेज नंबर आठ पर आइए, पैरा पाँच में आयु सीमा के बारे में आपको जानकारी दी गई है कि उम्र सीमा की गणना एक अगस्त 2023 से की जाएगी। एक अगस्त 2023 को अगर आप प्राइमरी में शिक्षक बनना चाहते हैं तो मिनिमम 18 साल की उम्र आपकी होनी चाहिए। अगर नौवीं, दसवीं और ग्यारहवीं, बारहवीं में शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपकी मिनिमम एज 21 साल होनी चाहिए एक अगस्त 2023 को। इसमें जो पुरुष अभ्यर्थी हैं जनरल, उनकी जो उम्र सीमा है वो सैंतीस साल मैक्सिमम होनी चाहिए। वहीं पर पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़े वर्ग की महिला और जनरल महिला, इनके लिए उम्र सीमा में तीन साल की छूट है। यानी कि ओबीसी और बहुत ज़्यादा ओबीसी, पिछड़े वर्ग की महिला यानी कि फीमेल, ओबीसी फीमेल और जो जनरल महिलाएं हैं उनको भी उम्र सीमा में तीन साल की छूट है, वो चालीस साल तक आवेदन कर सकती हैं। वहीं पर एस सी एस टी पुरुष और महिला दोनों के लिए जो उम्र सीमा है वो बयालीस साल है। ठीक है, तो एज लिमिट अब आपकी क्लियर हो गई होगी। नियमानुसार यहाँ पर छूट और भी मिल रही है, लेकिन उनके लिए जो लोग एस टी टी दो हज़ार उन्नीस को पास किए हैं तो उनको छूट मिलेगी एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस के आधार पर, और जो लोग एस टी टी दो हज़ार बाईस पास किए हैं उनको जो छूट मिलेगी वो एक अगस्त दो हज़ार बाईस के आधार पर मिले, दो हज़ार तेईस के आधार पर मिलेगी, मतलब जब आपने एस टी टी को पास किया है। तो ये थोड़ा सा बिहार के लोगों के लिए है और एस टी टी पास लोगों के लिए है, बिहार माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा वालों के लिए, तो ये आप पढ़ लेना। फिलहाल तो जो एज लिमिट है वो फॉर the general male सैंतीस साल है and for the general female, OBC female, OBC and अत्यंत पिछड़ा वर्ग सबके लिए चालीस साल है, और एस सी एस टी पुरुष और महिला दोनों के लिए एज लिमिट बयालीस साल है। और देखो यहाँ पर जो नेगेटिव मार्किंग की बात की जा रही है वो मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर दूँ कि अगर आपने प्राइमरी में आवेदन किया हुआ है तो दो पेपर आपको देना पड़ेगा। जो पहला पेपर होगा वो भाषा का होगा, ये केवल क्वालिफाइंग है और इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो भाषा में कुल सौ प्रश्न होंगे, इसमें पच्चीस प्रश्न अंग्रेजी से होंगे जो कि सभी को अटेंड करने होंगे। बाकी जो पचहत्तर प्रश्न होंगे वो हिंदी से ले सकते हैं, उर्दू से ले सकते हैं या फिर बांग्ला से ले सकते हैं। तीनों भाषाओं में से कोई भी एक भाषा आप चुन लीजिए, उसमें से पचहत्तर प्रश्न आपको करने होंगे। कुल मिला के सौ में से तीस प्रश्न आपके सही होने चाहिए, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। आप खूब गलती करिए लेकिन तीस तो सही करके आइए, आप क्वालिफाई मान लिए जाएंगे। अब नेगेटिव मार्किंग रहेगी सामान्य अध्ययन में जो कि एक सौ बीस प्रश्न होंगे, ये भी दो घंटे का पेपर होगा। और इसमें प्रारंभिक जो एलिमेंट्री मैथमेटिक्स होती है, प्राथमिक गणित, और यहाँ पर मानसिक क्षमता परीक्षण यानी कि रीजनिंग, सामान्य जागरूकता, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल और पर्यावरण शामिल हैं। तो इसमें जो है नेगेटिव मार्किंग रहेगी। इसी प्रकार से जो नौ और दस के अभ्यर्थी हैं उनको भी विषय और सामान्य अध्ययन का यहाँ पर आप देख सकते हैं 120 प्रश्न रहेगा दो घंटे का। और यहाँ पर जो प्रश्न होंगे वो भी दो भाग में रहेंगे, भाग एक अस्सी। तो सारी बातें अपनी जगह हैं, ये तो आप देख सकते हैं, लेकिन जो नेगेटिव मार्किंग है वो प्राइमरी लेवल पर नहीं है, भाषा के लेवल पर, सिर्फ आपको सामान्य अध्ययन के लेवल पर नेगेटिव मार्किंग को फेस करना पड़ेगा। ये बात यहाँ पर बताई गई है। और ध्यान दीजिएगा कि एक कटाव भी लगाई गई है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लिखित परीक्षा में शामिल जो सामान्य वर्ग के उम्मीदवार हैं तो उनको कुल मिला के चालीस परसेंट अंक लेकर आना कंपलसरी है, चालीस परसेंट तो लेकर आना ही आना है। पिछड़ा वर्ग वालों के लिए छत्तीस दशमलव पाँच परसेंट और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों को चौंतीस परसेंट, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिलाओं और निःशक्त दिव्यांगों को बत्तीस प्रतिशत न्यूनतम अर्हतांक प्राप्त करना कंपलसरी होगा, नहीं तो वो परीक्षा से बाहर हो जाएंगे। तो ये कट ऑफ थोड़ा ध्यान रखना, इससे कम अंक आए तो कोई फ़ायदा नहीं होना है, चाहे कितना भी आ, मतलब आपको वेटेज मिल जाए उसका कोई लाभ आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि अगर कट ऑफ के नीचे गए तो बात ख़त्म, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये दोनों जो आपको खबर दी गई यहाँ पर, ये आपके कैरियर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो को लाइक और शेयर करना प्लीज़, ये आपके हाथ में है, इसे आप कर सकते हैं, तो प्लीज़ डू इट. मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक की आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।